इस वीडियो में आगे कंटिन्यू करते हैं पिछली वीडियो को। तो इसमें समझते हैं यार function as a special kind of relation. तो इसको समझने के पहले समझते हैं difference between relation and function, दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। देखो Relation तो क्या होता है, दो सेट है और तुम कोई भी एलिमेंट को किसी भी एलिमेंट को किसी भी एलिमेंट से रिलेट कर दो, एक एलिमेंट को मल्टीपल एलिमेंट से रिलेट कर दो, मल्टीपल को सिंगल से, कोई खाली बच गया तो भी प्रॉब्लम नहीं, कैसे भी यार तुम क्रिस क्रॉस जिग जैक जो जैसको जैसे कनेक्ट करना है कनेक्ट कर दो, वो सारा Relation है। लेकिन Function का कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए, ठीक है। तो जो Relation Function के कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो वो Relation Function कहलाता है, ठीक है। जैसे मान लो मैंने एक सेट ले लिया ए, एक सेट ले लिया बी, सेट में ये सारे कुछ एलिमेंट एक दो तीन चार, बी में है सात आठ नौ दस ग्यारह, सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। तो अगर हम ए क्रॉस बी करेंगे तो इसमें चार एलिमेंट है और इसमें पाँच, तो चार पचे बीस। ए क्रॉस बी में क्या होगा, ए क्रॉस बी यहाँ लिखना पूरा पॉसिबल नहीं है, उसमें यार इस तरीके से लिखेंगे तो टोटल ट्वेंटी एलिमेंट्स आ जाएंगे। तो उस ट्वेंटी एलिमेंट्स का इस ए क्रॉस बी का सबसेट ले लो, तो ये सारा जो है ए क्रॉस बी का सबसेट लिखा हुआ है, F one, F two, F three, F four, F five, F six. F one में हमने क्या ले लिया, उस ए क्रॉस बी में कोई ना कोई एलिमेंट होगा ना, वन कॉमा सेवन। देखो ए क्रॉस बी में तो क्या आ जाएगा, one seven, one eight, one nine, one ten, one eleven, फिर two seven, two eight, two nine, two ten, two eleven, three seven, three eight, three nine, three ten, three eleven और four seven, four eight, four nine, four ten, four eleven, ये सारा एलिमेंट आएगा यहाँ पे, ठीक है। उसका हमने सबसेट ले लिया, एक सबसेट लिया जिसमें सिर्फ एक एलिमेंट है वन कॉमा सेवन, एक सबसेट ले लिया जिसमें थ्री कॉमा नाइन और थ्री कॉमा टेन ये दो एलिमेंट है, एक सबसेट ले लिया उसमें ये तीन एलिमेंट है, एक सबसेट ये एलिमेंट, एक सबसेट ये सारा। तो अब इसमें से देखो Relation तो सारा ही हो गया, तुम इसका कोई सा भी सबसेट उठा लो तो Relation तो ये सारा ही है, ये जितना भी लिखा हुआ ये ऑल this ये सारा क्या है, Relation है। लेकिन इसमें से कौन सा Relation Function होगा, तो जो Relation सारे एलिमेंट को कनेक्ट कर देगा सेट बी के एलिमेंट से, तो एंड हर एक एलिमेंट को यूनिक एलिमेंट से कनेक्ट करेगा, वो कहलाएगा Function. तो तुम देखो इस Relation में क्या है, वन जो है सिर्फ सेवन से कनेक्टेड है, बाकी टू थ्री फोर किसी से भी कनेक्टेड नहीं है। तो जो ये एफ वन है ये Relation तो है, Function नहीं है। ये Relation का एग्जाम्पल है और ये Function नहीं है, ठीक है। इसको देखो वेन ये डायग्राम मैंने यहाँ बना रखा है, जो यहाँ पे एफ वन लिखा हुआ है उसी का ये है, सिर्फ ये वाला एलिमेंट इससे कनेक्टेड है, तो ये भी एक Relation हो गया। एफ टू में जो लिखा हुआ है थ्री नाइन से कनेक्टेड है, थ्री टेन से कनेक्टेड है, थ्री नाइन टेन से कनेक्टेड है, ये भी एक Relation हो गया। एफ थ्री में ये वन टू थ्री इस तरीके से कनेक्टेड है, सारा Relation तो सब है यार, लेकिन तुम देखो इसमें से Function कौन सा है। तो यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो सेट एफ टू में क्या है, थ्री का इमेज है और थ्री का थ्री नाइन से कनेक्टेड है, थ्री टेन से कनेक्टेड है, थ्री, बाकी एलिमेंट वन टू और फोर किसी से भी कनेक्टेड नहीं है, तो ये भी Function का एग्जाम्पल नहीं है। एफ थ्री में देखोगे वन सेवन से कनेक्टेड है, टू एट से और थ्री नाइन से, वन कनेक्टेड है, टू कनेक्टेड है, थ्री फोर किसी से भी कनेक्टेड नहीं है, तो ये भी क्या है, Function नहीं है। इसमें देखो वन टू वन कनेक्टेड है, टू कनेक्टेड है, थ्री कनेक्टेड है, फोर कनेक्टेड है, सारे एलिमेंट सेवन से कनेक्टेड है, ठीक है। वन टू थ्री फोर सारे ही एलिमेंट सेवन से कनेक्टेड है।
एफ फोर में देखो सारे एलिमेंट सेवन से कनेक्टेड है, तो यस ये Relation भी है, ये Function भी है। Relation तो सारा ही है, Function है, क्योंकि इसमें कोई भी एलिमेंट खाली नहीं बचा और हर एक एक एलिमेंट दो से कनेक्टेड नहीं है, मल्टीपल एलिमेंट सेम से कनेक्ट हो सकती है तो चल सकता है, पहले हमने बता रखा है। तो ये Function है, ये जो है एफ फोर ये Function है, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा Relation और Function में डिफरेंस क्या है। तो जितने भी Function है वो Relation तो होंगे ही होंगे हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो Relation है वो Function हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। जैसे Relation तो सारा है, ये भी एक Relation है लेकिन ये Function नहीं है। ये जो है ये भी Relation है लेकिन ये Function नहीं है। ये जो है ये Relation भी है और ये Function भी है, ठीक है। अब यहाँ पे वन सेवन से कनेक्टेड, वन एट से, वन नाइन से और वन टेन से, जो इसका देखो डायग्राम से यार तुरंत समझ में आता है, जो वन है वो सारे एलिमेंट से कनेक्टेड, तो ये Relation तो है, this is a relation, लेकिन ये Function नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक एलिमेंट मल्टीपल एलिमेंट से कनेक्टेड है, ठीक है। और यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, वन नाइन से कनेक्टेड है, टू नाइन से, थ्री, ये सारा दिया हुआ है, इसको हमने डायग्राम बनाया तो ये देखो ये आया, सारे एलिमेंट कनेक्टेड है, लेकिन जो एलिमेंट टू है वो दो एलिमेंट से कनेक्ट हो गया, तो Relation तो है लेकिन ये Relation है, ये Function नहीं है। तो बस इतना छोटा सा डिफरेंस काफी है समझने के लिए Relation और Function क्या होता है। तो जो भी Function है वो एक तरीके का Relation ही है, लेकिन जितने भी Relation है वो सारे Function नहीं होते हैं, ठीक है, क्लियर। तो अब देखो वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, function as a special kind of relation. क्या लिखा हुआ है देखो, let A and B be two non empty set, दो नॉन एम्प्टी सेट दे रखा है। Relation फ्रॉम Relation सिंबल तुम यहाँ पे आर यूज कर लो, एफ, क्योंकि हम लोग Function पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे सिंबल यूज कर दिया एफ, और Relation का नाम दिया F from A to B, that is a subset of A cross B जो हम लिखेंगे is called a function. वो Function कब कहलाएगा, Relation जो है वो Function कब कहलाएगा, from A to B if each A belongs to A, set A में जितने भी एलिमेंट है there exist B belong to B such that A B belongs to F. मतलब वही एक ही बात यार बार बार रिपीट हो रही है, फर्स्ट वाले सेट के जितने भी एलिमेंट है उनके कॉरेस्पॉन्डिंग सेकंड वाले सेट में एलिमेंट प्रेजेंट होना चाहिए, और A B belongs to F और A C belongs to F, इसका मतलब क्या है देखो, एक ऑर्डर्ड पेयर है वो भी Function का पार्ट है, Function Function का पार्ट है, और एक एलिमेंट है ए सी वो भी Function का पार्ट है। इसका मतलब क्या निकला यार कंक्लूजन में, हमने पढ़ा कि Function में पहला जो है पार्ट वो दो सेम नहीं होना चाहिए। यहाँ पे ए बी से भी रिलेटेड है, ए सी से भी रिलेटेड है। इससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है कि अगर ये Function, ये दोनों ही Function से बिलोंग कर रहे हैं तो इसका मतलब बी और सी को सेम होना पड़ेगा, और बी और सी सेम हो जाएगा मतलब ये दोनों, इसका मतलब दोनों सेम चीज लिखा हुआ है। कहने का मतलब यही कंक्लूजन निकला, थ्योरी पे मत जाओ, जो बोल रहा हूँ उसको समझो कि पहला वाला एलिमेंट अगर दिख रहा है कि दो एलिमेंट सेम है और मैं लिख रहा हूँ कि ये ए कॉमा बी ये भी एफ से बिलोंग कर रहा है और ए कॉमा सी एफ ये भी एफ से बिलोंग कर रहा है, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता यार कि अगर दोनों ये एफ से बिलोंग कर रहे हैं तो दोनों का ये वाला सेम हो जाए तब तो Function नहीं होगा, और ये Function से बिलोंग कर रहा है इसका मतलब ये बी और सी भी सेम होगा, मतलब ये दोनों समझा जाए देखा जाए तो ये दोनों सेम चीज ही लिखी हुई है, ठीक है। समझ में आया तो ठीक, नहीं तो तुम इस लाइन को थ्योरी में मत जाओ, जो मैंने समझा रखा है तुम उसको फॉलो करो, ठीक है।
अब आते हैं इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक Equal Function पे। दो अलग अलग Function दे रखा है, दोनों का रूल अलग अलग हो सकता है। तो Equal Function क्या होते हैं यार, दो Function को हम लोग इक्वल कब बोलते हैं, जब दो अलग अलग Function दे रखा है, दोनों का डोमेन सेम हो जाए, दोनों Function का को डोमेन सेम हो जाए और f of x is equal to g of x. मतलब इसका मतलब क्या हुआ, for every x belonging to their common domain if two function f and g are equal then we write f is equal to g. मतलब देखो f और x, मतलब इसको तुम ऐसे समझो, f एक Function था वो सेट ए और सेट बी को रिलेट कर रहा है, सेट ए के एलिमेंट को सेट बी से कनेक्ट कर रहा है, और एक दूसरा Function है वो भी सेट ए के एलिमेंट को सेट बी से कनेक्ट कर रहा है। तो दो Function को इक्वल होने के लिए पहले दोनों का ये जो डोमेन है सेम होना चाहिए। तो यहाँ भी सेट ए है, मान लो यहाँ पे मैं लिखा वन टू थ्री, यहाँ भी लिखा वन टू थ्री, दोनों का डोमेन सेम है। यहाँ पे सेवन एट नाइन टेन इलेवन, यहाँ भी लिखा सेवन एट नाइन टेन इलेवन, दो अलग अलग Function थे। ये था एफ और कुछ रूल लिखा हुआ था यहाँ पे, कुछ भी हो सकता है, और ये दूसरा Function था जी और इसका कुछ अलग रूल लिखा हुआ था, ठीक है। हम बोल रहे बताओ क्या दोनों Function आपस में इक्वल है कि नहीं, तो हमने दोनों का डोमेन चेक किया, इसमें भी वन टू थ्री, इसमें भी वन टू थ्री, ठीक है, तो डोमेन सेम हो गया। को डोमेन चेक किया seven eight nine ten eleven, seven eight nine ten eleven, दोनों का को डोमेन भी सेम है, ठीक है। अब देखो रूल अलग अलग हो सकता है, रूल अलग अलग हो सकता है, लेकिन वो अलग अलग रूल अगर सेम वैल्यू को कनेक्ट कर दे तो वो Equal Function हो जाएगा। मान लो यहाँ पे वन एट से कनेक्टेड था, यहाँ भी वन एट से कनेक्टेड है, यहाँ टू सेवन से कनेक्टेड था, यहाँ भी टू सेवन से कनेक्टेड, और यहाँ थ्री इलेवन से कनेक्टेड, इसमें भी अगर थ्री इलेवन से कनेक्टेड है तब हम बोलेंगे कि जो Function एफ है वो जी के बराबर है। अब दोनों का रूल अलग अलग हो सकता है। अब तुम बोलोगे रूल अलग अलग होगा तो दोनों सेम कैसा हो जाएगा, अभी एग्जाम्पल से समझाते हैं, ठीक है। तो Equal Function के लिए दोनों का डोमेन सेम होना चाहिए, को डोमेन सेम होना चाहिए, और ये जो वैल्यूज कनेक्टेड है f of x is equal to g of x same होना चाहिए, f of x is equal to g of x. अब इस एफ ऑफ एक्स का मतलब क्या होता है, तो यार एफ ऑफ एक्स का मतलब होता है एक्स पुट करने पे जो एफ की वैल्यू आएगी। जैसे यहाँ पे वन पुट करने पे क्या आया, वन पुट करने पे आया एट, तो एफ ऑफ वन क्या था, एट था, ठीक है। और यहाँ पे जी में वन पुट किए तो क्या आया, वन कैसे कनेक्टेड है एट से, तो जी ऑफ वन वो भी क्या है एट। एफ ऑफ टू क्या है seven, f of two is equal to seven, और जी में अगर टू पुट किया तो टू क्या है सेवन। मतलब इस रूल में हमने टू पुट किया, इस रूल में टू पुट किया तो वो रूल क्या किया, टू को सेवन से कनेक्ट कर दिया, तो g of two is equal to seven. और एफ में हमने थ्री पुट किया तो थ्री इलेवन से कनेक्ट हो गया, f of three is equal to eleven और g of three is equal to eleven. तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होता है तो हम बोलेंगे दोनों Function आपस में इक्वल। एग्जांपल से समझो ज़्यादा अच्छा से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा function as a special kind of relation और Equal Function क्या होता है। एग्जाम्पल देखो अब इसका।
देखो Equal Function समझो तुम पहले क्या होता है। देखो एक सेट दे रखा है ए, इसमें एलिमेंट दिया हुआ है वन कॉमा टू, ठीक है, और एक सेट है बी, उसमें है एलिमेंट थ्री कॉमा सिक्स, ठीक है। और एफ क्या, ये देखो लिखने का तरीका होता है एफ, इसको हम लोग रीड कैसे करते हैं, F is a function from A to B, F is a function from A to B given by, वो रूल क्या है, ये लिखने का पूरा तरीका होता है Function को, ठीक है। पहले बता दिया कौन सा सेट किससे कनेक्टेड है, गिवन बाई ये जो रूल, ठीक है। तो एफ यहाँ पे दिया हुआ है, f is a function from A to B और given by f of x क्या दिया हुआ है, x square plus two. Set A के एलिमेंट सेट बी से कैसे कनेक्ट होंगे, इस रूल से। तो अब देखो इस रूल से वन किससे कनेक्ट हो जाएगा, अगर वन पुट करें तो यहाँ पे तुम एफ में वन पुट करके देखो, एफ ऑफ वन हमने पुट किया, यहाँ पे एक्स के प्लेस पे वन पुट किया। ये एक्स की वैल्यू हम लोग कहाँ से लेते हैं, पहले वाले सेट से। दूसरे वाले सेट की वैल्यू कभी भी इसमें नहीं पुट करेंगे। एक्स का मतलब हो गया डोमेन, ठीक है, और ये वैल्यू कहाँ से आती है, एक्स में जो वैल्यू पुट करते हैं वो फर्स्ट वाले सेट से। और इसको सॉल्व करने पे जो पूरी वैल्यू आएगी वो कहाँ में मिलेगी, सेकेंड वाले सेट में। ये जो पूरी वैल्यू कहाँ मिलेगी, सेकेंड सेट में, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं रेंज, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पुट किया वन, ठीक है, तो एफ ऑफ वन क्या हो जाएगा, वन स्क्वायर प्लस टू, तो one square one plus two क्या हो गया, थ्री, यानी वन किससे कनेक्टेड हो गया, थ्री से कनेक्टेड हो गया। यहाँ पे डायग्राम बना लो, वन टू थ्री और सिक्स, ए और बी दो सेट दे रखा था, वन किससे कनेक्टेड हो गया, थ्री से, ठीक है। अब यहाँ पे टू पुट करेंगे हम लोग इस Function में, एफ ऑफ टू, तो ये किससे कनेक्ट हो जाएगा, टू, तो यानी टू का स्क्वायर प्लस टू, टू का स्क्वायर प्लस टू, तो टू का स्क्वायर क्या हो गया, फोर प्लस टू सिक्स, ये आ गया सिक्स, तो टू किससे कनेक्टेड हो गया, सिक्स से, ठीक है। ये हो गया Function. अब एक दूसरा Function दिया हुआ है, and g is also a function from A to B, जो जी है दूसरा function, g is a function from A to B given by g of x क्या दिया हुआ है, three x, g of x is equal to three x, ठीक है। और हमें चेक करके बताना है कि एफ और जी आपस में इक्वल है कि नहीं। तो अब तुम देखो जो एफ था उसका क्या रूल था, एक्स स्क्वायर प्लस टू, और जी जो है उसका रूल क्या है, थ्री एक्स, तो दोनों का रूल अलग अलग हो सकता है। तो हमें बताना है कि एफ और जी इक्वल है कि नहीं। तो तुम इसको देख के नहीं बोल सकते हो कि अरे यहाँ पे तो rule x square plus two लिखा हुआ है, यहाँ थ्री एक्स, तो दोनों Function अलग अलग हो गया। नहीं, वैल्यूज चेक करनी होगी। देखो एफ का डोमेन क्या था, ए, और को डोमेन था बी, यहाँ पे जी का भी डोमेन है ए और को डोमेन है बी, रूल अलग अलग है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वैल्यूज चेक करो कि एफ ऑफ एक्स क्या आ रहा है, f of x, f of one put किया थ्री आया, एफ ऑफ टू पुट किया सिक्स आया। अब यहाँ पे तुम इसमें एक सेट ए की वैल्यू उठा के पुट करो, ए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, A is equal to one comma two और बी क्या दिया हुआ है थ्री कॉमा सिक्स, ठीक है।
इस, इस रूल के अकॉर्डिंग देखो कौन सा एलिमेंट किससे कनेक्टेड हो रहा है, ए और बी, वन टू, यहाँ पे थ्री सिक्स। अगर इस रूल में हम यहाँ पे वन पुट करें, ये वाला वन, ये वाला वन उठा के एक बार पुट करो, एक बार टू उठा के पुट करो, तो जी ऑफ वन क्या आ गया, थ्री इंटू वन, ये क्या आ गया थ्री, और जी ऑफ टू क्या हो जाएगा, इस रूल में टू पुट करेंगे, ये थ्री इंटू टू ये आ गया सिक्स। देखो तो इस रूल के अकॉर्डिंग भी क्या है, जो एलिमेंट वन है वो थ्री से कनेक्टेड है और जो एलिमेंट टू है वो सिक्स से कनेक्टेड है। देखो तो यहाँ भी क्या था, जो एलिमेंट वन था वो थ्री से कनेक्टेड था, टू जो है वो सिक्स से कनेक्टेड, यहाँ भी वन थ्री से कनेक्टेड, टू भी टू सिक्स से कनेक्टेड। इसका मतलब क्या हो गया, f of x is equal to g of x, ठीक है, दोनों का रेंज सेम है। इस एफ ऑफ एक्स का मतलब होता है रेंज, ठीक है। ये जो एक्स है ये हो गया डोमेन, और ये पूरा जो हम लोग एफ ऑफ एक्स बोलते हैं इस पूरे का मतलब हुआ रेंज। अभी आगे इसको और थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। अभी तो बीच में आ गया, यहाँ पे थोड़ा सा बता दिया, अभी आगे इसको अलग से फिर से एक्सप्लेन करेंगे। तो देखो f of x is equal to g of x हो गया, तो ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए इक्वल होने के लिए। तो तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, दो Function इक्वल कब होगा, डोमेन सेम हो जाए दोनों का, को डोमेन सेम हो जाए, और f of x is equal to g x for every x belonging to their common common domain. Obviously दोनों का डोमेन सेम होना चाहिए, और जो एक्स की वैल्यू जो एफ के डोमेन में और जी के डोमेन में दोनों के कॉरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू निकाल रहे हैं वो इक्वल आना चाहिए। क्योंकि यार कुछ पार्ट थ्योरी से समझ में नहीं आता, कुछ जो मैं यहाँ पे बोल के एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ उससे तुम्हें समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि एफ और जी जो है वो Equal Function है, ठीक है। F of x is equal to g of x हो गया, डोमेन लिखना पड़ेगा लास्ट में तुम्हें, domain of function f is equal to domain of function g, codomain of function f is equal to codomain of function g, ठीक है। और f of x is equal to g of x, therefore दोनों function equal, therefore f is equal to, therefore f is equal to g, ठीक है। एक दूसरा एग्जाम्पल लो, और एग्जाम्पल है। अब देखो इसके बाद सेकंड एग्जाम्पल दे रखा है, क्वेश्चन नंबर टेन। हमें यहाँ बताना है फाइंड वेदर एफ और g, f is equal to g और नॉट। तो हमने देखा Function का डोमेन क्या है, ये लिखा हुआ आर माइनस टू से लेके आर। देखो Function एफ क्या है, f is a function from R minus two से लेके आर। इसका क्या मतलब हो गया, all real number except two. Domain ये जो पार्ट लिखा होता है ना इसको बोलते हैं डोमेन और इसको बोलते हैं कोडोमेन। तो डोमेन में क्या लिखा हुआ है, all real number except two, मतलब टू को छोड़ के सारे रियल नंबर एक्सेप्टेबल है। और क्या दिया हुआ है, f of x is equal to x square minus four by x minus two, ठीक है। और जो Function जी है वो क्या दिया हुआ है, g is defined from R to R, g is a function from R to R. और जी ऑफ एक्स क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस टू। हमें बताना है कि एफ और जी इक्वल है कि नहीं। तो रूल देखो दोनों का अलग अलग हो सकता है, यहाँ पे एक्स प्लस टू लिखा हुआ है और यहाँ पे ये लिखा हुआ है, तो इसको देख के हम डिसाइड नहीं करेंगे कि दोनों इक्वल है कि नहीं इक्वल है।
हमने देखा दोनों का कोडोमेन सेम है, यहाँ पे Function f का भी कोडोमेन है ऑल रियल नंबर, और यहाँ पे भी इसका मतलब है ऑल रियल नंबर। ये जो आर है यार वो ऑल रियल नंबर को एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, एक्स ये रिप्रेजेंट कर रहा है। और इसका डोमेन देखा तो ऑल रियल नंबर एक्सेप्ट टू, और इसका डोमेन देखा तो ऑल रियल नंबर। तो देखो दोनों का डोमेन मैच नहीं करा, दोनों का डोमेन अलग अलग है, तो आगे कुछ हमें चेक करने की जरूरत ही नहीं है, बोल देंगे since domain of both function are not equal therefore f is not equal to g। अगर डोमेन इक्वल हो जाता, डोमेन इक्वल हो जाता और को डोमेन इक्वल हो जाता, उसके बाद फिर हम लोग इस पे वैल्यू पुट करके चेक करते, उसके बाद वैल्यू पुट करके चेक करते। लेकिन यार आप देखो इतनी सारी वैल्यू पुट करके चेक करना पॉसिबल नहीं है यार। ऑल रियल नंबर मतलब सारी रियल नंबर तो यार इनफाइनाइट रियल नंबर है, उसमें से एक टू हट गया बस, तो यानी इतने सारे नंबर एक एक करके हम सबको पुट करके चेक थोड़ी कर सकते हैं, तो उसका अलग तरीका है, ठीक है। बस यहाँ पे देखा डोमेन इक्वल नहीं है तो खत्म, कहानी खत्म, दोनों Equal Function नहीं है। एक एग्जांपल और देखा, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखो ये जो मैंने यार क्वेश्चंस ले रखे हैं यहाँ पे, जो बुक में एग्जांपल स्टार्ट होने से पहले जो इलस्ट्रेशन वन इलस्ट्रेशन टू दे रखा होता है उसी को मैंने ऑर्गेनाइज कर लिया है कि ये, ठीक है। तो ये वो सारे इलस्ट्रेशन है, देखो बुक में इलस्ट्रेशन दे रखा था फिर एग्जाम्पल दिया हुआ था, तो ये सारे इलस्ट्रेशन वाले क्वेश्चन है। एक Function दे रखा है z से z, ठीक है, f is a function from z to z, z का मतलब क्या हो गया इंटीजर्स, और दो, जो दूसरा Function है g वो भी क्या है z से z, ठीक है, z to z। तो इसको हम ऐसे बोल सकते हैं f is a function on z, या z से z जब दोनों सेम हो जाता तो हम लोग ऑन वर्ड लगा लेते हैं, Relation में पढ़ा था, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे f क्या दे रखा है, f is equal to ordered pair के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में लिख लो, या देखो यहाँ पे रूल के फॉर्म में लिखा हुआ है और यहाँ ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में लिखा हुआ है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ अभी एक्सप्लेन करते हैं इसको। Such that n belongs to z और g दे रखा है g is equal to n comma mod of n का square such that n belongs to z। देखो यहाँ पे इसका मतलब ये हो गया है, इस तरीके से ऑर्डर्ड पेयर में लिखने का क्या मतलब होता है कि इस Function में अगर हम n पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा n स्क्वायर। इसका मतलब इसको अगर हम और ठीक से लिख दें, इसका मतलब हुआ f of n is equal to n square, ठीक है, जो यहाँ पे लिखा हुआ था, जैसे f of x is equal to ये चीज़ लिखा हुआ था, ठीक है, g of x is equal to x plus two लिखा हुआ था। इसी को लिखने का अगर ऑर्डर्ड पेयर में लिखना रहे तो ऑर्डर्ड पेयर में कैसे लिखेंगे इसको, किसी को ऑर्डर्ड पेयर में लिखना होता तो कैसे लिखते, g is equal to x comma x plus two such that, ठीक है। तो वही मतलब हुआ है, इस तरीके से लिखा हुआ है, इसका मतलब g of x is equal to x plus two, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है f n comma n square, मतलब इस Function का जो भी रूल है उस रूल में एन पुट करेंगे तो वो क्या कर देगा, एन स्क्वायर बना देगा उसको। F of n is equal to n square, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो गया, जी ऑफ एन पहला वाला पार्ट, ठीक है, is equal to mod of n का होल स्क्वायर। लिखने का तरीका है यार, ऐसे लिखो ऐसे लिखो, दोनों का सेम मतलब है, ठीक है। अब हमें बताना है कि दोनों Function यहाँ पे इक्वल हैं कि नहीं है। तो तुम देखो दोनों का domain of function f, domain of f क्या है, all integers is equal to domain of function g, इसका भी डोमेन क्या है, ऑल इंटीजर्स, तो दोनों का डोमेन मैच कर गया। फिर codomain of function f, वो भी क्या है, codomain z is equal to codomain of function g, दोनों का को डोमेन मैच कर गया। जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। तो दोनों का डोमेन मैच कर गया, दोनों का को डोमेन मैच कर गया, लेकिन तुम ये देखोगे रूल दोनों में अलग अलग दिया हुआ है, यहाँ पे एन स्क्वायर है, यहाँ पे मॉड ऑफ एन का स्क्वायर है। तो तुम बोलोगे ये तो अलग अलग है, तो वैल्यूज पुट करके कैसे चेक करें। जो ये वाला एग्जाम्पल था, ये तो छोटा एग्जाम्पल था, इसमें कुछ वैल्यूज दे रखे थे, हमने दोनों वैल्यूज को पुट करके इंडिविजुअली चेक कर लिया। यहाँ पे यार जेड में इतने सारे वैल्यूज है, सारे इंटीजर्स, तो एक एक करके सबको चेक करना तो पॉसिबल नहीं है। तो देखो सबको चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, अगर रूल भी सेम हो जाए, दोनों जगह रूल सेम हो जाए तो भी काम हो गया, तब चेक करके देखने की ज़रूरत नहीं है। तुम बोलोगे यहाँ तो दोनों का रूल अलग अलग लिखा हुआ है, तो यार अलग अलग नहीं लिखा हुआ है, तुम ध्यान से देखोगे तो दोनों सेम है। एफ ऑफ एन क्या है, एन स्क्वायर आ रहा है, ठीक है, और जी ऑफ एन क्या लिखा हुआ है, मॉड ऑफ एन का स्क्वायर। तो मॉड ऑफ एन का स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, अंदर में एन की कोई सी भी वैल्यू होगी, नेगेटिव वैल्यू या पॉजिटिव वैल्यू, मॉड लगाने के बाद वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव, और पॉजिटिव का स्क्वायर क्या होगा, पॉजिटिव। और यहाँ पे भी क्या है, एन चाहे नेगेटिव वैल्यू है चाहे पॉजिटिव, उसका स्क्वायर होके तो पॉजिटिव ही बन जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे मान लो एन की वैल्यू पुट करते हैं माइनस फोर, तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस फोर का स्क्वायर हो रहा है, और ये क्या हो जाएगा, पहले उस माइनस फोर को प्लस फोर बना देगा और फिर उसका स्क्वायर करेगा। तो यहाँ भी क्या होगा, माइनस फोर का बन गया पहले फोर, फोर का स्क्वायर आ गया सोलह, और यहाँ भी हम माइनस फोर पुट कर रहे हैं, ठीक है, तो माइनस फोर का स्क्वायर कर दिया सोलह। देखो तो दोनों में अगर हम यहाँ भी माइनस फोर पुट कर रहे हैं तो भी सिक्सटीन आ रहा है, यहाँ भी माइनस फोर पुट कर रहे हैं तो भी सिक्सटीन आ रहा है। यहाँ मान लो फाइव पुट करेंगे, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। यहाँ फाइव पुट करेंगे तो फाइव का मॉड फाइव और उस फाइव का square twenty five, minus five put करेंगे तो एफ ऑफ माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। यहाँ माइनस फाइव पुट करेंगे तो पहले उस माइनस फाइव को ये क्या बना देगा, पॉजिटिव फाइव बना दिया, फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा फाइव, ये ट्वेंटी फाइव। तो दोनों जगह क्या आ रहा है सेम। तो f of n is equal to n square और g of n is equal to mod of n का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा is equal to n square, ठीक है, एन स्क्वायर के ही बराबर है। मॉड भी लगा हुआ है और स्क्वायर भी लगा हुआ है, तो कोई मतलब नहीं यार, स्क्वायर लगा हुआ है तो उस मॉड का कोई मतलब ही नहीं है, अंदर नेगेटिव वैल्यू है चाहे पॉजिटिव, उसको वैसे ही वो पॉजिटिव बना देगा। तो दोनों सेम चीज लिखा हुआ है। तो एफ ऑफ एन ये भी आ गया एन स्क्वायर और जी ऑफ एन ये भी आ गया एन स्क्वायर, तो इसका मतलब क्या निकला, f of n is equal to g of n. तो क्या हो जाएगा कि तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, दोनों का डोमेन सेम हो गया, को डोमेन सेम हो गया, और f of n is equal to g of n, therefore f is equal to g, ठीक है, क्लियर। आई होप कि समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में और आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। चलो इस वीडियो में इतना ही, बाय बाय।